ग्रामीण भारत में 70 से पिचासी फीसद युवा अपने काम से खुश नहीं हैं और वे अपनी नौकरी बदलना चाहते हैं। ग्लोबल डेवलपमेंट इनक्यूबेटर, ग्लोबल अपॉर्चुनिटी यूथ नेटवर्क, डेवलपमेंट इंटेलिजेंस यूनिट और ट्रांसफॉर्म रूरल इंडिया फाउंडेशन का सर्वे बताता है कि 18 से 25 वर्ष की आयु के आधे से अधिक युवा किसी न किसी रोजगार में लगे हुए हैं, लेकिन इस आयु वर्ग में केवल एक चौथाई महिलाएं ही काम कर रही हैं। 26 से 35 वर्ष की आयु के लोगों में करीब पिचासी फीसद पुरुष कार्यरत हैं और 10 फीसद पहले काम करने के बाद वर्तमान में रोजगार कर रहे हैं। सर, ये बेरोजगारी की कैसी तस्वीर है जब लोग काम तो कर रहे हैं, खुश नहीं है?
हाँ, ये आंकड़ा हमें और भीतर से देखना होगा। तीन महत्वपूर्ण चीजें इस रिपोर्ट में निकल कर आई। पहली चीज, मैक्सिमम लोग एग्रीकल्चर में लगे हुए हैं। वो एग्रीकल्चर में चाहे खेत में काम करना हो, खेत के, सा, के सामान को बाजार में बेचने जाना हो, एग्रीकल्चर से जुड़ी गतिविधियों में। दूसरा हिस्सा सेल्फ एम्प्लॉयमेंट है, यानी गाँव में कोई दुकान चलाना, कोई किसी तरीके का, का छोटा मोटा कारोबार करना, या लोगों ने अपने छोटे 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 बिजनेस या, या एंटरप्रेन्योरशिप शुरू कर रखे हैं। तो मुख्यतः जो ग्रामीण इलाकों का रोजगार है वो रोजगार कम आय वाला है और सेल्फ एम्प्लॉयमेंट भारत में एक तरीके का अनएम्प्लॉयमेंट भी है। तो दो ही तरह से ग्रामीण इलाकों में लोगों को काम मिल रहा है, क्योंकि ग्रामीण इलाकों में कोई फैक्ट्रियां, बाजार, बाजार या सर्विसेज सेक्टर तो है नहीं, तो या तो एग्रीकल्चर से जुड़ी गतिविधियों में काम कर रहे हैं या उन्होंने अपने छोटे मोटे कारोबार शुरू कर रखे हैं। और यही वो वजह है जहां लो इनकम का ट्रैप है, क्योंकि ये स्थिति हमें रूरल एरिया के वेजेस में दिखाई देती है, रूरल एरिया की खपत में दिखाई देती है, इसका असर में दिखाई देता है। ये दोनों गतिविधियां कम आय वाली गतिविधियां हैं, इनमें में ज़्यादा आय नहीं है और इसलिए यह असंतोष या ये फ्रस्ट्रेशन आपको इस रिपोर्ट में दिखता है कि लोग इससे बेहतर काम करना जाना चाहते हैं। बढ़ोतरी इसलिए हुई गाँव में कि कोविड के बाद शहरी इलाकों में यही यूथ आता था और उसे काम मिलता था। शहरी इलाकों में काम नहीं बढ़ा, शहरी इलाकों में बेरोजगारी की दर और ऊंची है, तो ये वापस गया यूथ एग्रीकल्चर के साथ तो मैं उतनी जगह नहीं थी, इसलिए उसने छोटे मोटे स्वरोजगार शुरू किए, वो दिखाई दे रहा है। अब यहाँ एक और महत्वपूर्ण असंगति या विरोधाभास दिखता है कि अगर आप इस बार का इकोनॉमिक सर्वे पढ़ें तो इकोनॉमिक सर्वे तो ये कहता है कि एग्रीकल्चर को को ग्रोथ का और एम्प्लॉयमेंट का इंजन बनाया जाना चाहिए, क्योंकि पिछले सालों में में भारत में मैन्युफैक्चरिंग में निवेश की संभावनाएं सीमित है। ऐसी स्थिति में जब ग्रामीण इलाके में लोग कमजोर आय से परेशान हैं और काम करने को तैयार ही नहीं है, तो कृषि या रूरल इकोनॉमी कैसे ग्रोथ का इंजन बन सकती है?
पैक्ड फूड निर्माता कंपनियां कम पैसे बढ़ाने की, प्रोडक्ट के दाम बढ़ाने की सोच रही हैं। ब्रिटानिया, पार्ले, मॉन्डलेज और डाबर अब अपने प्रोडक्ट के दाम बढ़ा सकती हैं। पैक्ड फूड कंपनियां अपने उत्पादों के दाम 4 से 10 फीसद तक बढ़ा सकती हैं। सर, सीधा सवाल यह कि ये कीमतें बढ़ाने की सोच क्यों रही हैं?
तीन बड़ी चीजें, पैक्ड फूड कंपनियां तीन महत्वपूर्ण कच्चे माल का इस्तेमाल करती हैं। एक एडिबल ऑयल है, दूसरा आटा है, तीसरा कॉफी कोकोआ पाउडर और शुगर है। ये चार पांच ऐसी चीजें हैं जो महत्वपूर्ण कच्चे माल हैं जिनका इस्तेमाल किसी भी तरीके के पैक्ड फूड बनाने में होता है, जो आप नाश्ता या पैक्ड फूड लेते हैं। और इन चारों की कीमतें पिछले तीन महीने चार महीने में बढ़ी हैं। महंगाई के आंकड़ों के साथ हम आपको लगातार बताते चले जा रहे हैं। और यही खाद्य महंगाई का सबसे जटिल पहलू है कि खाद्य महंगाई बढ़ते बढ़ते पैकेज्ड प्रोडक्ट तक और मैन्युफैक्चरिंग तक फैल जाती है और वही बढ़ती हुई खाद्य महंगाई अब पैकेज्ड प्रोडक्ट तक और फूड प्रोडक्ट तक बढ़ गई है। रेस्टोरेंट पे खाना महंगा हुआ, लेकिन अब ब्रिटेनिया, नेस्ले, डाबर जैसी कंपनियां जो चॉकलेट बनाती हैं, जो बिस्किट बनाती हैं, पैक्ड फूड बनाती हैं, वो भी अपनी कीमतों में 10% तक की बढ़ोतरी कर रही हैं, क्योंकि उनको दिख रहा है कि 5 से 6% की इन्फ्लेशन या महंगाई कच्चे माल में है। और एक बार ये खाद्य महंगाई कच्ची मंडी से या बाजार से निकलकर जब कंपनियों के भीतर पहुंच जाती है तो फिर ये रुकती नहीं है, क्योंकि वहां के बाद फिर कीमतें कम होने की कोई गुंजाइश नहीं दिखाई देती। और इसलिए आने वाले आ, कुछ महीनों में हमें भारत में कई खाद्य उत्पादों की कीमतों में बढ़ोतरी दिखाई देगी या उनकी पैकेजिंग व्यवस्था में बदलाव करके उसके ग्रामेज में कमी की जाएगी।